नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में बात होगी छावला दुष्कर्म कांड की। सुप्रीम कोर्ट ने 2012 छावला गैंगरेप हत्या मामले में मौत की सजा पाए तीन लोगों को बरी कर दिया है। सोमवार को शीर्ष अदालत ने निचली अदालत के फैसले को पलटा दिया। तीनों आरोपियों ने कथित रूप से फरवरी 2012 में 19 वर्षीय महिला का अपहरण किया, फिर गैंगरेप के बाद बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया। महिला को तरह तरह की यातनाएं दी गई। पुलिस के अनुसार किडनैप होने के तीन दिन बाद महिला का शत विक्षत शव बरामद किया गया। 2014 में दिल्ली की एक अदालत ने मामले को दुर्लभ से दुर्लभतम मानते हुए तीन लोगों को, जी हां, राहुल, रवि और विनोद को मौत की सजा सुनाई थी। सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि तीनों को बरी किया जाए। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद एक वायरल वीडियो में महिला की मां रोते हुए बिलख बिलख कर रोती देखी जा सकती है। वह कहती है, ग्यारह साल बाद यह फैसला है आया है, हम हार गए हैं। मैं फैसले का इंतजार कर रही थी, अब मुझे जीने की कोई वजह नहीं दिखाई देती। मुझे लगा था कि मेरी बेटी को न्याय मिलेगा। 2012 के छावला गैंगरेप murder case में आखिर कब क्या हुआ, तथ्य में आपको बताते हैं। तारीख 9-10 की रात, फरवरी 2012, मूल रूप से उत्तराखंड की अनामिका, जी हां ये नाम बदला हुआ है, गुड़गांव के साइबर सिटी में काम करती थी। उस रात वह काम से कुतुब विहार स्थित घर लौट रही थी। घर के पास से कार सवार लोगों ने उसे अगवा कर लिया। वह घर नहीं लौटी तो मां बाप ने गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई। तीन दिन बाद हरियाणा के रेवाड़ी स्थित एक गांव में अनामिका की लाश मिली। बदन पर गहरी यातनाओं के निशान थे और लाश सड़ने लगी थी। निर्भया से पहले अनामिका के साथ वैसी दरिंदगी पुलिस को अनामिका के बदन पर चोट के कई निशान मिले। ऑटोप्सी में पता लगा कि उस पर कार के औजारों से हमला किया गया, कांच की बोतलें बदन में घुसाई गईं, धातु से बनी चीजों और अन्य नुकीले ऑब्जेक्ट से प्रताड़ित किया गया। जांच में यह भी पता चला कि लड़की को सिगरेट से जलाया गया था। उसकी आंखों और चेहरों पर तेजाब उड़ेला गया। पुलिस के अनुसार अनामिका संग सामूहिक बलात्कार किया गया। पुलिस ने तीन लोगों को, राहुल, रवि और विनोद को गिरफ्तार किया था। उस वक्त उनकी उम्र क्रमशः 27, 23 और 23 साल की ही थी। पुलिस का कहना था कि रवि ने अनामिका को प्रपोज किया था, जिसे ठुकराए जाने पर उसने बदला लेने के लिए अपराध किया और करवाया। एक ट्रायल कोर्ट ने फरवरी 2014 में फैसला सुनाया। मामले को रे, रेयरेस्ट ऑफ द रेयर मानते हुए कोर्ट ने तीनों को किडनैपिंग, रेप और हत्या का दोषी करार दिया। निचली अदालत ने कहा था कि दोषी किसी तरह के रहम के हकदार नहीं है। जिस वक्त अदालत ने फैसला सुनाया, पीड़िता का परिवार और दोस्त अदालत में मौजूद थे। उन्होंने तालियां बजाई। अदालत ने कहा था कि दोषियों के लिए उम्र कैद की सजा काफी नहीं है। तत्कालीन एडिशनल जज वीरेंद्र भट्ट ने हर एक पर एक दशमलव छह लाख यानी कि एक लाख साठ हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया। कोर्ट ने सबूतों के अभाव में तीन लोगों को अननेचुरल सेक्स के आरोप से बरी किया था। निचली अदालत ने डीएनए रिपोर्ट के आधार पर फैसला सुनाया था। तथ्य में जानिए आप क्या था ये रेयरेस्ट ऑफ रेयरेस्ट केस का मसला। अदालत ने दोषियों की दया याचिका खारिज करते हुए कहा था कि ऐसा करने से बलात्कारियों को पकड़े जाने या पहचाने जाने से बचने के लिए पीड़िताओं को मार देने का बढ़ावा मिलेगा। अनामिका का केस सुप्रीम कोर्ट तक गया। तीन जजों, जी हां, यानी कि हमारे chief justice justice U U Lalit, justice Ravindra Bhat और जस्टिस बेला त्रिवेदी की बेंच ने मामला सुना। 6 अप्रैल 2022 को अदालत ने फैसला सुरक्षित रख लिया। इस बीच जस्टिस ललित भारत के प्रधान न्यायाधीश बन गए। बतौर सीजेआई उनके आखिरी दिन उन्हीं की अगुवाई में सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में फैसला सुनाते हुए तीनों को बरी कर दिया। तो तथ्य में आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।